पिछले कुछ दिनों से जो दिल्ली के पिछले दो दिन से हालात शांती विवस्था के खराब होते जा रहे हैं दिल्ली के कुछ इलाकों में खास कर पूर्वी दिल्ली में वो बहुत ही हमारे लिए चिंता का विशे है सभी दिल्ली के लोगों के लिए चिंता का विशे है और मेरी दिल्ली के सभी लोगों से अपील है कि कृपया शांती बनाए रखें जिसके जो भी मामलाथ हैं जिसके जो भी मसले हैं सभी मसले शांती पूर्वक बैठ के समाधान हो सकते हैं हिंसा से किसी का कोई समाधान निकल ना इस तरफ का समाधान निकलेगा ना उस तरफ का समाधान निकलेगा तो मेरी सभी लोगों से हाद जोड के अपील है कि सब लोग शांतिय विवस्था बनाए रखें एक पुलिस वाले की एक हेड कॉंस्टेबल की मौत हो गई कुछ पुलिस वाले घायल हुए है इसके हमारी लोग हैं हमारी दिल्ली के लोग हैं हमारी देश के लोग हैं तो जैसे जैसे अगर हिंसा बढ़ती है तो कल को किसी का भी नंबर आ सकता है वो भी किसी ना किसी परिवार के सगस्से थे जिन लोगों की मौत हो यह तो यह अच्छी स्थितिनी है जिन लोगों के घर जल का होगा तो अभी अभी मैंने एक मीटिंग ली थी जिसमें जो अफेक्टेड एरियाज हैं उनके सभी विधायकों को बुलाया था चाहे बीजेपी के विधायकों चाहे हमारी पार्टी के हों दोनों के विधायक आये थे और सभी सीनियर ओफिसस थे कंसर्ण डिपार्टमेंट्स के और जो उसमें निकल के आया वो ये कि एक तो हॉस्पिटल अथारिटीज को सबको आदेश दिया गया है कि वो मुस्तेदी से काम करें सभी हॉस्पिटल तयार रहें अगर जो भी इंजर्ड लोग आते हैं उनको तुरंत अच्छी से अच्छी उनको इलाज मिलना चाहिए फायर डिपार्टमेंट वालों को आदेश दिया गया है कि उनको एक डिक्कती आ रही है जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे पहुंचने में तो पुलीस के साथ कॉडिनेशन करके वो लोग वहाँ पे समय पे पहुंचें सभी विधायकों का एक जो कॉमन शिकायत थी वो ये कि पुलीस का संख्यावल बहुत कम है और नीचे पुलीस को एक्शन लेने की पावर्ज नहीं है जो लोकल लेवल पे विधायकों ने भी पुलीस से बात की तो वो कुछ एक्शन नहीं ले पा रहे हैं जब तक उनको उपर से ओर्रस नहीं म पारे ये जरूरत है जो अभी मैं अमिच्छा जी से मिलने के लिए जा रहा हूं बारा बजे तो उनसे भी ग्रहमंत्री जी से इसकी जिकर करूंगा इसके अलावा बॉडर के जो हमारे एरियाज हैं वहां के विधायकों ने कहा कि बाहर से बहुत सारे लोग आ रहे हैं तो प्रेस्डियम्स हैं उनकों की वो मुनादी करें और पीस मार्च निकालें लोकल पुलिस के साथ मिलके और लोगों को शांत और शांती बनाए रखने की अपील करें लोकल लेवल पे पीस कमिटी मीटिंग्स करें सभी धरम के लोगों को बुलाके और उसमें MLS भी और लोकल जो जो अफेक्टेड एरियाज हैं वहाँ पे मंदिरों से और मस्जिदों से सभी को शांती बनाए रखने की अपील की जाए तो चीफ सेक्रेटरी साब भी मौजूद है मैंने चीफ सेक्रेटरी साथ से रिक्वेस्ट किया कि वो पुलिस कमिशनर से भी बात और इस पे पुलिस अंख्या बढ़ाने के लिए और लोकल पुलिस वालों को पावर देने के लिए उनसे अपील करेंगे मैंने अभी अभी दिल्ली के लेटिनेंट गोवर्णर एलजी साब से बात किया है उन्होंने आस्वस्त किया है कि वहाँ पर तुरंट अतरिक्त पुलिस बल भेज करके सांती बोस्था कायम करने की कोशिश की जा रही है आप सबसे तुना निवेदन है अपना सहम बना का रखें धर्नाक हो जाए करानी थे और ऐसा ना होने की सिक्षी में यहां दो मिनिस्टर्स बिल्ली की सरकार के तमाम प्राइब अपने अपने अलाकों में चाहिकर्मी करने के बाद आमनों चैन के अपी करने के बाद यह कहने के लिए और जन्यागों में सफिशिंट फोर्स इस भीजिया अब अब रुखत है कि इतनी बड़ी जिम्मधारी है जी साफ इकन पोड़े लेकि फिर बी वो जन्ता के इस प्र अपने अपने अनिहानीक पद की गरिमा को बचाया रखें के लिए सांवाएंगे और जो दिली की गुहार है और ना ओफिस के लोगों की गुड़ाद है कि यह लाइनों की जो पेड़ में अने से बचाया जाए उसको हार गुर्फ नहीं नहीं और इलाफे में पर्याप्त पुलीस पोर्स तराते हैं